डियर फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल current study पर स्वागत है। दोस्तों, आप सभी के लिए polytechnic छात्रों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है। एक ऑफिशियल नोटिस 29 नवंबर को जारी की गई, जैसा आप देख सकते हैं। ये नोटिस किस विषय पर है? नव प्रवेशित छात्र छात्राओं के नामांकन हेतु तिथि बढ़ाए जाने के विषय पर है। दोस्तों, आप सभी का नामांकन फॉर्म फिलअप किया जा रहा है। जो स्टूडेंट अभी तक नामांकन फॉर्म को नहीं भरे हैं, उनतीस तारीख आपकी लास्ट डेट थी, अर्थात उनतीस नवंबर, इसकी डेट को बढ़ा दिया गया, कितनी रखा गया है। दूसरा पॉइंट इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो जाता है, जैसे कि आप सभी को पता है कि यूपी में टैबलेट और स्मार्टफोन योजना चल रही है, उसके अंतर्गत आप सभी को टैबलेट स्मार्टफोन देना है। अब नव प्रवेशित छात्र छात्राएं, अर्थात जो फर्स्ट ईयर में एडमिशन अभी स्टूडेंट ले रहे हैं, क्या उनको भी टैबलेट स्मार्टफोन मिलेगा? दोस्तों, एक बात कह सकते हैं कि यूराइस पोर्टल पर लॉगिन होने का, या फिर कह सकते हैं बीटीयूपी के official website पर सभी को रजिस्टर्ड होने से ये कह सकते हैं कि सभी का जब डाटा, आप सभी का डाटा भी उस यूराइस पोर्टल पर आपका अपडेट हो जाएगा, तब आप सभी का भी डाटा गवर्नमेंट को भेजा जाएगा। तो उम्मीद ये रहेगी कि जो फर्स्ट ईयर के जो कह सकते हैं नौ प्रवेशित छात्र छात्राएं हैं, उनको भी यहाँ पर टैबलेट स्मार्टफोन दिया जाए। ठीक है, तो मैं ये कह सकता हूँ कि आप सभी का डाटा भी फीड किया जा रहा है और अभी योजना में एक हफ्ते है, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया कि अभी आपका दिसंबर के फर्स्ट वीक में ये पूरा डाटा सेव होकर, या फिर कह सकते हैं जो टेंडर आपका पास हो रहा है उसके मुताबिक टैबलेट स्मार्टफोन दिया जाना है। ठीक है, एक हफ्ते अंदर अर्थात फर्स्ट, फर्स्ट वीक में बात की जा रही है, फर्स्ट वीक में, दिसंबर के फर्स्ट वीक के बाद। तो यहाँ पर दूसरा पॉइंट ये है, नौ प्रवेशित छात्र छात्रा मतलब बता दिया हमने फर्स्ट ईयर। अब आप सीनियर हैं तो अपने जूनियर को जरूर इसको शेयर करिएगा, और अगर आप जूनियर हैं तो अपने दोस्त को शेयर कर दीजिए। अगर नहीं किए तो इस चीज़ को जल्दी नामांकन फॉर्म अपना फिलअप कर लें। वैसे मैक्सिमम स्टूडेंट ने इस चीज़ को किया होगा। तो वही चीज़ यहाँ पर बताया गया है दोस्तों कि संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद की जो नौ प्रवेशित छात्र छात्राएँ हैं उनके विवरण के आधार पर प्राविधिक शिक्षा परिषद सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस में परिषद की website W W dot B T U P dot A C dot in की संस्था लॉगिन पर 21-22 में नौ प्रवेशित छात्र छात्राओं के नामांकन की प्रक्रिया हेतु एनरोलमेंट फॉर्म जो आपका भरना है उसकी डेट को जो रखा गया था वो 29 नवंबर रात्रि 12 बजे लास्ट डेट थी। ओके, लेकिन संज्ञान में आया, अर्थात उनको ये जानकारी मिली कि कतिपय छात्राओं द्वारा या कतिपय संस्थानों के छात्राओं द्वारा और छात्राओं द्वारा ये नहीं किया गया, अर्थात नामांकन फॉर्म संबंधी कार्य को पूर्ण नहीं किया गया। ऐसे में उन्होंने कहा कि यह भी अवगत कराना है कि परिषद के अभी तक परिषद को भी अभी तक संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद द्वारा ग्यारहवीं राउंड की जो काउंसलिंग हुई उसका भी डाटा उपलब्ध नहीं कराया गया है। डाटा प्राप्त होते ही नवीनतम डाटा इनरोलमेंट हेतु उपलब्ध करा दिया जाएगा। तो यहाँ पर बात यह है कि अभी ग्यारहवीं राउंड जो काउंसलिंग हुई अभी जो हो रहा है उसको लेकर यहाँ पर अभी मतलब उसका डाटा नहीं प्रोवाइड किया गया है, इसको लिए भी कहा गया है कि इसकी डेट को बढ़ाया जाए। दूसरा पॉइंट ये है कि बहुत से छात्रों के द्वारा नहीं किया गया, तो नामांकन फॉर्म की जो अंतिम तिथि अब रखी गई है वो चार नवंबर रखी गई है। क्या है, सॉरी माफ़ कीजिएगा, चार नवंबर नहीं, अब आपकी चार दिसंबर, उनतीस नवंबर लास्ट डेट थी, अब आपका चार दिसंबर रात्रि बारह बजे तक इसकी लास्ट डेट रखी गई है। तो जो स्टूडेंट नहीं किए हैं वो अपना नामांकन फॉर्म अपने कॉलेज के द्वारा इसको फिलअप कराएँ, जिससे आप सभी का नामांकन फॉर्म फिलअप होगा। तो आपको यूराइस पोर्टल पर या बीटीयूपी की official website पर आपको रजिस्टर्ड किया जाएगा। जब आपका डाटा फ़ीड हो जाएगा, जब आप इनरोल्ड हो जाएँगे, तो ये कह सकते हैं कि आपका भी डाटा गवर्नमेंट को भेजा जा सकता है, जिससे फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट में ये थोड़ा शंका है कि क्या उनको दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। तो जब आपका भी डाटा फ़ीड रहेगा तो गवर्नमेंट के को ये मतलब कॉलेज के द्वारा भेजा जाएगा डाटा, तो आपको भी टैबलेट स्मार्टफोन मिलने की पूरी यहाँ पर उम्मीद होगी। क्योंकि जो डाटा कॉलेज के द्वारा उनको भेजा जाएगा, चूँकि आप ऑलरेडी एडमिशन हो चुका है, आप का एनरोलमेंट नंबर मतलब आप इनरोल्ड हो चुके हैं, तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है कि आपको टैबलेट स्मार्टफोन ना दिए जाएँ। तो ये एक प्लस पॉइंट होगा आप सभी के लिए कि आप सभी को भी टैबलेट स्मार्टफोन दिया जाए। नौ प्रवेशी छात्र छात्राएं अर्थात जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट अभी आए हुए हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद है। प्लीज़ अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा या आप बता दीजिएगा कि आप अपना एनरोलमेंट फॉर्म अगर नहीं फिलअप किए हैं, थोड़ा देर मत करिए, लास्ट डेट का आज ही जल्द इसको कंप्लीट करिए। अगर आप पहली बार हैं चैनल पर तो आपको पता होने दोस्तों, आपको चैनल पर बहुत सी वीडियो आपको फर्स्ट ईयर की वीडियो मिल जाएगी। आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर वहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं और इन वीडियो को आप देख सकते हैं। ठीक है, मैंने पिछले दो साल या एक साल पहले ही इन सारी वीडियो को आपको ऑलरेडी प्रोवाइड किया है। चैनल पर आप एक बार चेकआउट करके वीडियो आप देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ पेपर के समय आपको वीडियो बहुत काम आएगी, ये चीज़ मैं आपको फिर से कहना चाहूँगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद है। चैनल पर आप पहली बार हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।